हेलो दोस्तों, Chafaij classes में आपका स्वागत है। आज जानेंगे पुष्प के प्रजनन अंग के बारे में। तो ये आपके सामने पुष्प का जो है चित्र है, जिसमें आप यहाँ जो देख रहे हैं, यहाँ ये पार्ट जो है मेल पार्ट होता है, और आप इतना जो देख रहे हैं इतना पूरा ये जो होता है फीमेल पार्ट होता है, फीमेल पार्ट होता है। तो नीचे हमने दोनों को अलग-अलग कर दिया है, और ये जो इतना पूरा पार्ट है इसे हम मेल पार्ट कहेंगे, और इधर जितना पार्ट आप देख रहे हैं इसे फीमेल पार्ट कहेंगे। यहाँ आप जो देख रहे हैं सभी ऑर्गन को मिलाकर जो है स्त्री केसर कहेंगे, और ये सभी पार्ट्स को मिलाकर हिंदी में इसे पुंकेसर कहेंगे। ओव्यूल का मतलब होता है अंडाशय, और स्टिग्मा का मतलब होता है वर्तिकाग्र, और स्टाइल का हिंदी होता है वर्तिका। ओव्यूल का हिंदी होता है अंडाशय। ये जो है सभी मिलाकर स्टिग्मा यानी स्त्री केसर कहते हैं। सभी को मिलाकर जो है स्टिग्मा यानी स्त्री केसर कहते हैं। चलिए अब पुरुष पार्ट को समझते हैं। पुरुष पार्ट में जो है आपको यहाँ फिलामेंट दिख रहा होगा नीचे, जस्ट नीचे, जिसे हम तंतु कहते हैं, तंतु। और आप यहाँ जो देख रहे हैं इसे परागकोश कहते हैं, परागकोश कहते हैं। जब ये एंथर से जो है किसी कीड़े द्वारा या पक्षी द्वारा या हवा द्वारा यहाँ से पॉलीग्रेन स्टिग्मा यानी स्त्री केसर में जाता है तो यहाँ अंडे का निर्माण होता है, जिसे फल ये पकने के बाद फल का निर्माण करते हैं और फल बन जाता है। तो आप इसे याद रखेंगे। फिलामेंट, एंथर ये सब पुरुष का भाग है, पुरुष केसर का, पुंकेसर का भाग है। और स्टिग्मा, स्टाइल, ओव्यूल और ओवेरी ये सभी जो है स्त्री केसर का भाग है। ये सभी एग्जामों में पूछा जाता है, टेंथ से लेकर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी पूछा जाता है। इसे आ, आप याद जरूर रखें।